इस वीडियो में दोस्तों एक्सेल की ना एक ऐसी गजब की ट्रिक है जिसको अगर आप सीख लेते हो तो डेफिनेटली आप अपने एक्सेल वर्क में इस ट्रिक का यूज करना जरूर चाहोगे। डेमो आप देखिए, ये मेरे पास सिंपल सा डाटा है और यहाँ एज वाले कॉलम में मैंने कुछ cells हाईलाइट कर रखे हैं। अब मुझे करना क्या है, Cell Color से सेल को पासवर्ड से लॉक करना है। जिन cells पे कलर फिल है केवल उन्हीं cells को लॉक करना है या अनलॉक करना है, तो ये कैसे होगा। साथ में एक सबसे बड़ा मैजिक conditional formatting के साथ हम करेंगे। conditional formatting के साथ आप जब डेटा को हाईलाइट करते हो तो ये पॉसिबल नहीं है कि जो डाटा हाईलाइट हुआ उन सभी cells को आप लॉक कर सको। इसके लिए नॉर्मली लोग क्या करते हैं, वीबीए का ही यूज करते हैं, वीबीए का ही यूज करते हैं। बट यहां पे एक गजब की ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं, वीबीए की कोई जरूरत नहीं है, conditional formatting से भी आप cells को लॉक कर सकते हो। मैंने ये डेटा हाईलाइट किया है conditional formatting से जेंडर मेल का, ठीक है। यहां पे आप देख सकते हो जिनका जेंडर मेल है वो पूरा डाटा हाईलाइट है, तो मैं इस डाटा को आसानी से लॉक कर सकता हूं ताकि कोई भी इस डाटा में छेड़छाड़ ना कर पाए, ठीक है। तो ये सब कैसे होगा ये वीडियो आपको देखना पड़ेगा दोस्तों, गजब का वीडियो मिस नहीं करना है। और दोस्तों उम्मीद करता हूं आप इस मेहनत के लिए एक लाइक तो कर ही दोगे। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, बस वीडियो के नीचे जाके रेड कलर के बटन पे क्लिक कर लो और बेल आइकन को प्रेस करते जरूर आना, तभी आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों मैं हूं Deepak, let's begin this interesting topic. तो यहां दोस्तों पहले ना मैं थोड़ा सा protect sheet and lock cell का बेसिक आपको बताना चाहूंगा, थोड़ा सा बेसिक। बाय डिफॉल्ट क्या होता है, एक्सेल शीट में जितने भी सेल होते हैं ना वो सभी सेल लॉक होते हैं, और जब हम शीट को प्रोटेक्ट करते हैं तो वो प्रोटेक्शन केवल लॉक सेल पे ही लगती है। अभी बाय डिफॉल्ट आपको सारे सेल जो है लॉक मिलते हैं, तो जो पासवर्ड आप लगाओगे राइट क्लिक करके protect sheet पे क्लिक करके वो सभी सेल पे लगेगा, मतलब पूरी शीट पे लग जाएगा। अब कैसे पता करोगे सेल लॉक है या नहीं है, आप किसी भी सेल पे राइट क्लिक करोगे, यहाँ फॉर्मेट सेल का ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ प्रोटेक्शन टैब पे आप जाके देख सकते हो लॉक का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे टिक लगा हुआ है मतलब सेल लॉक है। तो किसी भी सेल पे आप क्लिक करके चेक करोगे तो वो आपको बाय डिफॉल्ट लॉक ही मिलेगा। मैं यहाँ शीट टैब पे राइट क्लिक करके protect sheet पे क्लिक करके पासवर्ड डाल देता हूं, ट्रिपल वन मैंने पासवर्ड डाल दिया, ओके करके फिर से कंफर्म कर दिया, ओके कर दिया। अब ये पूरी शीट लॉक है, मतलब सारे सेल लॉक थे तो लॉक सेल प्रोटेक्ट हो गई, ठीक है। आप कहीं पे भी डबल क्लिक करके कुछ भी नहीं लिख सकते, कहीं पे भी नहीं लिख सकते। यहां पे आप करते हो डबल क्लिक, यहां पे भी आप नहीं लिख सकते। अब मैं यहां वापस इसको अनप्रोटेक्ट कर देता हूं। अनप्रोटेक्ट मैंने वही पासवर्ड डाल दिया, ट्रिपल वन, ओके कर दिया। यहां पे एक काम करते हैं, मैंने इस रेंज को सिलेक्ट किया, मुझे यहां पे पासवर्ड नहीं लगाना, तो मैं क्या करूंगा, राइट क्लिक करूंगा, फॉर्मेट सेल पे जाऊंगा और यहां लॉक से टिक हटा दूंगा। मैंने इस रेंज को अनलॉक कर दिया, बाकी सारे सेल तो लॉक ही हैं, है ना, ओके कर दिया। तो ये रेंज अनलॉक हो गई। अब मैं पासवर्ड लगाऊंगा तो वो पासवर्ड केवल उन सेल पे लगेगा जो सेल लॉक हैं। ये सेल लॉक है ही नहीं तो यहां पे कोई पासवर्ड लगेगा भी नहीं। तो राइट क्लिक करते हैं फिर से और यहां protect sheet पे हम करते हैं क्लिक, पासवर्ड डाल देते हैं कोई भी, मैंने ट्रिपल वन डाल दिया, ओके कर दिया, फिर से कंफर्म कर दिया, ओके कर दिया। अब कहीं पे भी आप डबल क्लिक करो तो आप कहीं पे भी एडिट नहीं कर सकते। यहां पे करते हैं, देखिए एडिट नहीं कर सकते। यहां पे आप कुछ भी लिख सकते हो, डबल क्लिक करके आप यहां कुछ भी लिख सकते हो, क्योंकि ये जो रेंज थी, ये जो रेंज थी ये अनलॉक थी, तो यहां पे आसानी से आप काम कर सकते हो। इतना तो बेसिक था, समझ में आ ही गया होगा। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए protect sheet and lock cell की तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वो आप देखिए। बट यहां पे मैं कुछ नया आपको सिखाने वाला हूं दोस्तों, थोड़ी सी पेशेंस रखें और वीडियो पूरा देखें। और जिन दोस्तों ने लाइक नहीं किया ना, तो बस लाइक कर दीजिए, मुझे इस मेहनत के बदले बस आपका एक लाइक ही चाहिए दोस्तों, ठीक है। चलिए मैं क्या करता हूं, मैंने यहां से कुछ cells ले लिए, मैं उनको फिलहाल नॉर्मली क्या करता हूं, मैनुअली हाईलाइट करता हूं। मैंने cells को सिलेक्ट कर लिया, ये कुछ cells मैंने सिलेक्ट करके होम पे जाके मैंने यहां से कोई सेल कलर फिल कर दिया। अभी देखिए सेल कलर फिल नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, क्या कारण है? तो मैं एक काम करता हूं, कंट्रोल एफ वन दबा के रिबन को शो कर लेता हूं, ठीक है। अभी ये सीट protect है, अभी ये सीट protect है, तो मैं यहाँ पे जाके राइट क्लिक करके इसको अनप्रोटेक्ट कर देता हूँ और पासवर्ड मैंने डाल दिया ट्रिपल वन, ओके कर दिया। तो अब यहाँ पे सारे ऑप्शन हाईलाइट हो गए हैं। मैंने क्या किया, मैंने यहाँ से कुछ cells को सिलेक्ट कर लिया इस तरह से और यहाँ होम पे जाके फिल कलर पे जाके कोई कलर फिल कर दिया। अब मुझे केवल इन हाईलाइट सेल को ही पासवर्ड से प्रोटेक्ट करना है, केवल इन cells पे पासवर्ड लगाना है, बाकी कहीं पे कोई पासवर्ड नहीं लगाना। अभी cells कम है जो मैंने हाईलाइट किए हैं, बहुत सारे भी हो सकते हैं सीट में, कोई दिक्कत नहीं है, कॉन्सेप्ट आप समझ लीजिए। सबसे पहले हम यहाँ पे रिबन को हाइड कर देते हैं, कंट्रोल एफ वन दबा के मैंने रिबन को हाइड कर दिया। उसके बाद जो सबसे पहला आपको काम करना है, सारी सीट को सिलेक्ट करना है, कहीं पे भी राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल पे जाना है और यहाँ लॉक से टिक हटा देना है। ओके कर दिया मैंने। अब यहाँ पे सारे सेल अनलॉक हो गए, अनलॉक हो गई। अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके protect sheet करता हूँ, पासवर्ड लगाता हूँ, तो वो पासवर्ड कहीं पे काम नहीं करेगा, क्योंकि वो तो काम करेगा लॉक सेल पे और यहाँ पे तो सारे सेल अनलॉक हमने कर दिए। अब यहाँ हमें एक काम करना होगा, इस डेटा में इस कलर के cells को फाइंड आउट करना है और फिर उनको लॉक करना है। तो ये काम कैसे होगा आप देखिए। ये डेटा आपने कर लिया सिलेक्ट, इसमें कहीं भी क्लिक करके कंट्रोल ए दबा दीजिए, डेटा सेलेक्ट हो गया। कंट्रोल एफ करो, फाइंड के लिए कंट्रोल एफ आप दबाइए। हम कलर से भी cells को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे छोटी सी ड्रॉप डाउन आपको मिलेगी, ये रही, ठीक है। यहाँ आपने क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा चूज फॉर्मेट फ्रॉम सेल, इस पे क्लिक करना है और इस सेल पे क्लिक कर दीजिए। आपको इस सेल कलर के सारे सेल फाइंड आउट करने हैं, बस क्लिक कर दिया, फाइंड ऑल पे क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पे सारे सेल आपके सामने आ गए। ये देखिए, ये वाला सेल था, ये सिलेक्ट है अभी, यहाँ पे सारे सेल आपको मिल जाएंगे, लिस्ट आपको मिल जाएगी, ये देखिए, ठीक है। अब आपने बस यहाँ पे एक काम करना होगा, आ, कंट्रोल ए दबा देना है। यहाँ पे क्लिक करके किसी पे भी कंट्रोल ए दबा दीजिए तो ये सारे सेल सिलेक्ट हो गए जो इस कलर से हाईलाइट थे, हो गए। इसको क्लोज कर दीजिए, इनके ऊपर आके राइट क्लिक करो, फॉर्मेट सेल पे आप जाओ, फॉर्मेट सेल पे जाओ और यहाँ लॉक पे क्लिक कर दो। तो ये हमने लॉक कर दिए, ओके कर दिया। अब यहाँ पे हम पासवर्ड लगाएंगे। अभी दोस्तों इससे आगे का जो एग्जांपल है ना, जो conditional formatting के साथ हम करेंगे, कंडीशन के साथ हम करेंगे, वो बहुत गजब का है। कंडीशन के साथ हम लॉक सेल कैसे करेंगे, protect sheet कैसे करेंगे, वो आप जरूर देखना, ठीक है। तो यहाँ केवल इन cells को हमने लॉक कर दिया, बाकी सारे सेल अनलॉक ही हैं जैसा आपको पता है। अब मैं यहाँ पे शीट टैब पे राइट क्लिक करता हूँ, फॉर्म protect sheet पे मैं जाता हूँ, पासवर्ड डाल देता हूँ ट्रिपल वन, ओके कर दिया, ट्रिपल वन, ओके कर दिया। तो यहाँ पासवर्ड लग गया है। आप कहीं पे कुछ भी लिख सकते हो, ये देखिए, ठीक है, कहीं पे कुछ भी आप लिख सकते हो, काम कर सकते हो, बट आप इन cells में कोई एडिट नहीं कर सकते। डबल क्लिक, यहाँ पे आप एडिट नहीं कर सकते, यहाँ पे करते हैं डबल क्लिक, यहाँ पे भी आप एडिट नहीं कर सकते। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पे ना आप इसका उल्टा भी आसानी से कर सकते हो। अगर आप ये चाहते हो कि जो सेल आपने हाईलाइट किए हैं केवल उनमें एडिटिंग अलाउ करनी है, बाकी सारे cells आपको लॉक करने हैं, तो ये भी आसान काम है, हो जाएगा। आपको सबसे पहले सारे cells को सिलेक्ट करके लॉक करना है। लॉक बाय डिफॉल्ट होते हैं, आपको करने की जरूरत नहीं है। फिर आपको इस कलर के cells को फाइंड आउट करना है फाइंड फंक्शन से, और सभी को सिलेक्ट करके अनलॉक कर देना है। फिर पासवर्ड लगा देना, तो ये cells अनलॉक रहेंगे, तो यहाँ पे तो पासवर्ड लगेगा नहीं, आप एडिटिंग कर पाओगे। बाकी सारे lock cells पे पासवर्ड लग जाएगा, कहीं पे कोई एडिट नहीं होगा। तो मुझे उम्मीद है ये आप कर लोगे। अगला जो एग्जाम्पल है वो आप समझिए, कंडीशन के साथ हम cells को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, वो बिल्कुल इससे अलग है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल अलग है। तो यहाँ सी टू पे हम आ गए, आप देखिए ये बिल्कुल अलग एग्जाम्पल है दोस्तों और अलग तरीके से होगा बिल्कुल, तो ये देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास ये डाटा है, मैं conditional formatting से कोई भी रूल यहाँ पे लगा देता हूँ, कोई भी रूल लगा देता हूँ। मैंने यहाँ इन एजेस को सिलेक्ट किया, होम पे मैं गया और conditional formatting पे जाके highlight cell rule less than पे क्लिक करके मैंने यहाँ पे लिख दिया 25, 25 से जो कम एज वाले सेल हैं वो हाईलाइट मैंने कर दिए। यहाँ से कोई भी कलर आप ले सकते हो, ओके कर दिया।
अब यहाँ एक बहुत बड़ी समस्या ये है दोस्तों, जब आप conditional formatting से डेटा हाईलाइट करोगे ना तो आप कलर से cells को फाइंड नहीं कर सकते, एक्सेल उसका एक्यूरेट रिजल्ट आपको नहीं देगा। चलिए मैं करके आपको दिखाता हूं। मैंने कंट्रोल एफ दबाया, ठीक है, मुझे इस कलर के सारे cells को फाइंड आउट करना है। तो यहाँ फाइंड में हम गए और चूज फॉर्मेट फ्रॉम सेल पे क्लिक किया और इस सेल पे क्लिक कर दिया कि इस सेल के जैसे सारे cells को हमें फाइंड करना है। फाइंड ऑल पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे देखिए होगा क्या, मैं आपको दिखा देता हूं। इसने ये वाला सेल भी फाइंड करके दिया। अब ये फाइंड फंक्शन ने बोला कि ये वाला सेल भी इसी तरह का है, है ना, तो ये मिस्टेक हो गई। अगला सेल देखिए क्या इसने ढूंढा है, ये रहा, ये तो है ही। और अगला सेल देखिए क्या इसने ढूंढा, ये वाला, है ना। तो ये जो सिंपल सेल है ना, जो ये इस कलर से मैच नहीं कर रहे उनको भी हाईलाइट कर रहा है, ये हाईलाइट करेगा। अगर conditional formatting से आप डेटा हाईलाइट करोगे, conditional formatting का कोई रूल लगाओगे, फिर आप Cell Color से cells को ढूंढने की कोशिश करोगे ना, तो आपको प्रॉपर सही रिजल्ट नहीं मिलेगा। यहाँ पे एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है, बहुत बड़ा लॉजिक है जो आपको समझना है। तो रूल आप कोई भी लगा लो, कोई भी रूल लगा लो, ठीक है, मेल से हाईलाइट कर लो, पूरा डाटा हाईलाइट कर लो। उम्मीद करता हूँ पूरा डाटा हाईलाइट करने के रूल्स आपको आते होंगे, नहीं आते तो conditional formatting पे बहुत सारे मैंने वीडियो पब्लिश किए हैं, मैजिक ट्रिक्स हैं, सभी के लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, वहां से आप देख सकते हो एडवांस conditional formatting. ठीक है, फिलहाल कोई भी रूल आप लगा लो, हमें करना क्या है, conditional formatting का रूल लगाने के बाद कैसे हम cells को सिलेक्ट करें, ये है पंगा, ठीक है ना, क्योंकि फाइंड से तो होगा नहीं। अब यहाँ पे एक काम करना होगा, रूल मैंने लगा दिया, फाइल को हम सेव करेंगे, उससे पहले आपको इस वाली सीट को अनप्रोटेक्ट करना होगा। ठीक है, राइट क्लिक करके अनप्रोटेक्ट, पासवर्ड मैंने डाला था ट्रिपल वन, क्योंकि अनप्रोटेक्ट करना जरूरी है, उसके बिना हमारा काम यहाँ पे नहीं चलने वाला। ठीक है, फाइल पे हम जाएंगे, सेव एज पे हम जाएंगे, हम अपनी फाइल को सेव करेंगे। डेस्कटॉप पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे एक फोल्डर है Cell Color, इसके अंदर मैं अपनी फाइल को सेव कर देता हूँ। फाइल का नाम कोई भी दे दो, एक्स वाई जेड, बट यहाँ सेव एज टाइप से आपको लेना है वेब पेज। हम अपनी इस फाइल को वेब पेज यानी एच टी एम एल फॉर्मेट में एक बार सेव कर लेंगे तो होगा क्या, देखिए आप, मैंने सेव कर दिया इसको, ठीक है, यस कर देना है, तो ये फाइल सेव हो गई है। हमने इस वर्कबुक को एच टी एम एल फॉर्मेट में सेव क्यों किया, थोड़ा आप समझिए। यहाँ पे रूल लगा हुआ है conditional formatting का, 25 से कम वाले सेल हाईलाइट हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ वैल्यू चेंज करता हूं तो रूल लगा है तो ऑटोमेटिक यहाँ पे काम करेगा, Cell Color हट गया। conditional formatting से जो Cell Color आता है ना, वो परमानेंट नहीं होता, वो टेम्परेरी होता है। वैल्यू के साथ साथ कलर अपने आप ऑटोमेटिक काम करता रहेगा, फ्लेक्सिबल होता है। तो हमें ये फिक्स करना पड़ेगा, इस कलर को परमानेंट बनाना पड़ेगा। हमने इस फाइल को, एक्सेल फाइल को एच टी एम एल फॉर्मेट में सेव कर दिया एक बार। अब हम उसको फिर से एक्सेल में लेके आएंगे तो होगा क्या, conditional formatting का रूल यहां से हट जाएगा और ये cells में जो कलर है ना ये परमानेंट हो जाएगा। आप देखिए, इसके लिए आपको करना क्या होगा, एक्सेल को पहले क्लोज कर देना एक बार, इसको सेव करने की जरूरत नहीं है बेशक से, ठीक है, मैंने सेव, अ, बंद कर दिया। फिर से एक्सेल हमने ओपन कर लिया और यहाँ आपको जाना है फाइल पे। फाइल पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ रिसेंट में आपको वही एक्स वाई जेड फाइल मिल जाएगी जो आपने वेब पेज फॉर्मेट में सेव की थी, ठीक है। बस इस पे क्लिक कर दीजिए तो यहाँ एक्सेल में लोड हो गई फिर से, ठीक है। अब यहाँ पे एक मैजिक हो गया है, वो मैजिक क्या है आप देखिए। इस वर्कबुक में ना जितने भी conditional formatting के रूल लगे थे वो सारे रूल तो हट गए, बट Cell Color परमानेंट वहीं फिक्स हो गया, ठीक है। यहाँ सी टू पे ये डेटा है, यहाँ पे भी Cell Color फिक्स है। अगर आप वैल्यू चेंज करोगे तो यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि conditional formatting का रूल यहाँ से हट गया है, बट Cell Color परमानेंट वहीं पे रह गया, ठीक है। अगर मैं होम पे जाके फाइंड एंड सेलेक्ट में जाके क्लिक करता हूं conditional formatting पे, तो यहाँ मैसेज आ गया नो cells वर फाउंड, मतलब कहीं पे भी conditional formatting का रूल नहीं है। अब हम आसानी से इस तरह के एक जैसे cells को फाइंड आउट कर सकते हैं। कंट्रोल ए से मैंने सारा डाटा सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल एफ दबाया, उसके बाद ऑप्शन पे जाके यहाँ से हम ले लेंगे, अ, चूज फॉर्मेट फ्रॉम सेल और किसी भी सेल पे हम कर देंगे क्लिक। उसके बाद फाइंड ऑल पे हम क्लिक कर देंगे। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि क्या हमें सारे वही cells मिले जो इस कलर से हाईलाइट हैं, तो आप देख सकते हो, ये देखिए, ठीक है। कंट्रोल ए करोगे तो ये सारे सेल सेलेक्ट हो गए, ये देखिए, है ना। तो ये मैजिक हुआ है, हमने अपना जो एक्सेल की फाइल में conditional formatting का रूल लगा दिया था, फिर हमने उसको एचटीएमएल फॉर्मेट में बदल दिया। एचटीएमएल फॉर्मेट में बदलने से conditional formatting का रूल हट गया, बट Cell Color फिक्स हो गया। फिर हमने वापस उसको एक्सेल में ले लिया, ठीक है। सारे सेल सिलेक्ट हो गए। अब आप इनको लॉक करना चाहते हो या अनलॉक करना चाहते हो वो आप कर सकते हो आसानी से, ठीक है। अभी हमें करना क्या होगा, मान लीजिए मैं इनको लॉक करना चाहता हूं तो आपने कंट्रोल ए से sheet को सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल पे जाना है और यहाँ प्रोटेक्शन पे जाके लॉक से टिक हटा देना है। लॉक से टिक हटा दिया, अभी सारे सेल अनलॉक हैं। हमें केवल इस तरह के cells को जो है लॉक करना है, हाईलाइट cells को। तो आप करोगे क्या, कंट्रोल ए से सारा डाटा सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल एफ और यहाँ पे वही कलर पहले से ही सेट है, फाइंड ऑल कर दीजिए। दोबारा से ले लेते हैं, फॉर्मेट पे जाके चूज फॉर्मेट फ्रॉम सेल और यहाँ से ये कलर लेके फाइंड ऑल कर दिया, तो यहाँ पे सारे cells आ जाएंगे। सेलेक्ट ऑल कर लीजिए, किसी भी एक पे क्लिक करके कंट्रोल ए, फिर से सेलेक्ट हो गए। अब इनको हम लॉक कर देंगे, राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल और यहाँ प्रोटेक्शन पे जाके लॉक कर दिया, ठीक है, लॉक कर दिया, ओके कर दिया। इसके बाद हम पासवर्ड यहाँ पे लगाते हैं protect sheet, पासवर्ड डाल दिया ट्रिपल वन, ओके करके फिर से कंफर्म कर दिया, ट्रिपल वन ओके कर दिया, तो आप देखिए कहीं पे कोई पासवर्ड नहीं है, आप कहीं भी आसानी से काम कर सकते हो, ठीक है। ये देखिए, बट इन cells में कोई चेंज नहीं हो पाएगा। डबल क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे कोई चेंज आप नहीं कर सकते, है ना, क्योंकि ये हमने लॉक कर दिए हैं। तो इस तरह से दोस्तों कंडीशन के बेस पे भी आप अपने cells को प्रोटेक्ट कर सकते हो, लॉक कर सकते हो। मैंने सिंपल सा एक ही conditional formatting का रूल लगा के आपको दिखाया है, बाकी रूल किसी भी तरह का हो सकता है, कंडीशन कोई भी हो सकती है, प्रोसेस ये है करने की। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूल जाना दोस्तों, और ऐसी अच्छे अच्छे वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करते जाना। मिलता हूं अगले वीडियो में, थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।